नमस्कार, DAILY_NEWS_JHARKHAND में स्वागत है आपका। मैं हूं इम्तियाज अंसारी, प्रस्तुत है समाचार।
युवा समाजसेवी सह भावी मुखिया प्रत्याशी बब्लु सिंह के अथक प्रयास से बेघर को घर मिलने की मिली आस। कांडी प्रखंड से हमारे संवाददाता विकाश कुमार सिंह की रिपोर्ट। हरिहरपुर युवा समाज सेवी सह भावी मुखिया प्रत्याशी बब्लु सिंह के अथक प्रयास से एक बेघर के सर पर छत नसीब होने की आस जग गई है। हरिहरपुर गांव के वार्ड संख्या 5 निवासी उर्मिला देवी पति पिन्टु रजवार के एक कमरे का खपड़ैल मकान बारिश में ध्वस्त हो गया था। भरी बरसात में रहने का कोई स्थान नहीं था। वैसे विकट परिस्थिति के समय में गांव के ही लल्लू रजवार ने उन्हें अपने घर में शरण दी। उर्मिला कहती है कि पिछले तीन माह से मुखिया सहित कई लोगों से आवास के लिए गुहार लगाई, लेकिन सबने अनसुना कर दिया। मुखिया ने स्पष्ट तौर पर मुझसे कहा कि गिरा हुआ मकान मैं देख नहीं सकता, पंचायत स्वयंसेवक से जाकर मिलो। सभी आते जाते लोग देखते रहे, लेकिन किसी ने आवास स्वीकृति के लिए कोई प्रक्रिया प्रारंभ नहीं की। दर दर की ठोकरें खाने के बाद गांव के समाज से बब्लु सिंह से अपनी दयनीय स्थिति के बारे में बताया, जिस पर तत्काल बब्लु सिंह के द्वारा कांडी बीडीओ मनोज तिवारी से मिलकर आवास की समस्या को रखा, जिस पर बीडीओ के द्वारा तत्काल प्रखंड कोऑर्डिनेटर अजीत कुमार को स्थल निरीक्षण कर अंबेडकर आवास देने हेतु सभी कागजात लेते हुए दो दिनों में जिला कार्यालय गढ़वा में समर्पित करने हेतु आदेश दिया। आदेश के आलोक में बुधवार को अजीत कुमार के द्वारा जांच में सही पाए जाने पर सभी कागजात व जियो टैग कर जल्द ही अग्रेतर कार्रवाई हेतु उच्च अधिकारियों को सौंपने की बात कही। मौके पर बबलू सिंह, रमेश राम, तुलसी रजवार, बबलू रजवार, लल्लू रजवार आदि लोग काफी संख्या में लोग मौजूद थे।